Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin fashion designer. Friends, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आगे बेल्ट और पीछे लास्टिक वाला plazo kaise बनाया जाता है। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, अगर आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो तो स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पे आप कॉल करके पूरी जानकारी ले सकते हो। और जिसमें आपको जीरो लेवल से लेकर और एडवांस लेवल तक के हम जो टोटल स्टिचिंग सिखा देंगे, पूरा बेसिक कोर्स आपको सीखने का मिल जाएगा। और दोस्तों इस कोर्स की जो फीस है वो है एक हज़ार रुपये। बाकी जानकारी के लिए आप हमारे इस नंबर पर कॉल कर सकते हो। और दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये मेरे पास एक कॉटन का कपड़ा है और ये जो टोटल कपड़ा है दोस्तों मेरे पास है सवा दो मीटर। कपड़े को बिछाना कैसे है आप ये देखिए, ये किनारे वाले जो हिस्से हैं आप ये देख सकते हो, किनारे वाले हिस्से आपको अपनी तरफ रखने हैं। एक दो, दो पल्ले ये हो गए और देखिए दो पल्ले ये हो गए। टोटल चार पार्ट हैं होते हैं plazo के, तो आपको इस तरह से बिछाना है और चारों के चारों जो किनारे वाले हिस्से हैं आपको अपनी तरफ रखने हैं। सबसे पहले दोस्तों जब भी आपने plazo की कटिंग करनी है आपको एक नीचे निशान लगाना होता है इस तरह से। दोस्तों इस निशान का मतलब ये होता है कि जैसे मान लीजिए नीचे से कोई छोटा बड़ा हो तो ये देखिए जैसे छोटा बड़ा है तो ये बिल्कुल बराबर हो जाएगा। उसके बाद आपको एक निशान लगाना होता है नीचे से दो इंच फोल्ड करने के लिए। ये देखिए दो इंच का एक मैं निशान लगाऊंगा, आप दो की जगह ढाई भी रख सकते हो या फिर एक इंच भी रख सकते हो अगर आपने कम फोल्ड करना है तो। अब फ्रेंड्स ये जो निशान है इस निशान से हम सबसे पहले इसकी लेंगे लंबाई का नाप। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताता हूँ उस plazo का जो मेजरमेंट है वो क्या है। ये देखिए लंबाई अड़तीस इंच है, इसकी जो दोस्तों कमर है वो है चौंतीस, इसका जो हिप साइज़ है वो है अड़तीस इंच, इसकी जो थाइज़ है वो है ट्वेंटी फोर और इसका जो बॉटम है वो भी ट्वेंटी फोर है। अब दोस्तों सबसे पहले हम लेंगे लंबाई का नाप। तो फ्रेंड्स लंबाई है थर्टी एट यानी अड़तीस, तो ये देखिए इस जगह से लंबाई का नाप लेंगे। नाप हम लेंगे एक इंच कम, थर्टी सेवन। थर्टी सेवन दोस्तों इसलिए लिया आ, मैंने लिया है एक इंच कम क्योंकि फ्रेंड्स इसमें होता क्या है कि ऊपर लगती है एक इंच की बेल्ट, तो वो बेल्ट जब लगती है तो लंबाई पूरी कवर हो जाती है। इस तरह से लंबाई का नाप लगाना है आपको। इसके बाद बात करेंगे कमर की। कमर इसकी चौंतीस है, तो चौंतीस का दोस्तों हम एक चौथाई हिस्सा करेंगे। चौंतीस का आधा होता है सत्रह और सत्रह का आधा होता है साढ़े आठ। तो ये देखिए साढ़े आठ पे निशान लगाना है आपको। इसके बाद आगे वाला जो पार्ट्स होता है यहाँ पे आपको लगानी होती है प्लेट्स। प्लेट्स के लिए हम मार्जिन लेंगे एक इंच का और एक इंच का मार्जिन इसमें आएगा सिलाई में। तो दोस्तों इस तरह से टोटल हो गया ये ग्यारह इंच। अब फ्रेंड्स करना क्या है आपको, ये जो सीधा निशान लगाया था मैंने, इस सीधे निशान से आपको एक इंच डाउन लेना है। और कभी भी आप पैंट काटो या फिर plazo काटो बेल्ट वाला, तो इस तरह से आपको एक इंच डाउन लेना होता है। ये देखिए इससे क्या होता है दोस्तों, एक्चुअली क्या बॉडी स्ट्रक्चर ऐसा होता है कि इससे क्या है कि आपकी जो पैंट या फिर plazo की फिटिंग एकदम बढ़िया आती है और किसी का थोड़ा पेट भी अगर बाहर हो तो फिटिंग बहुत ही ज़बरदस्त आती है। इससे क्या होता है कि आपका जो साइड की जो सिलाई होती है पैंट हो या फिर plazo, वो आगे की तरफ नहीं आती, इसलिए यहाँ से एक इंच डाउन लिया जाता है। लेकिन जब बैक की कटिंग करते हैं तो एक इंच जो डाउन लिया उसको हम पीछे बढ़ा भी देते हैं। वो जब मैं बैक की कटिंग करूँगा तो आपको समझ आ जाएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए निशान मैंने सारे लगा लिए हैं, एक इंच डाउन कर लिया है। अब जो मैंने एक इंच डाउन करा है इस जगह से आपको लेना है इसका क्रोच एरिया। तो क्रोच एरिया दोस्तों हमेशा हिप्स के हिसाब से निकाला जाता है। इसका जो हिप साइज़ है वो है थर्टी एट, थर्टी एट का हम एक चौथाई करेंगे तो बनेगा साढ़े नौ।
क्योंकि थर्टी एट का जो हाफ होता है वो होता है उन्नीस और उन्नीस का आधा होता है साढ़े नौ। एक इंच ऊपर निकाल कर साढ़े नौ पर निशान लगाना है, यानी एक चौथाई हिप्स का एक चौथाई है साढ़े नौ। और इसके अलावा आपको यहाँ से लेना है दो इंच एक्स्ट्रा। तो अब दोस्तों टोटल कितना हो गया ये, इस तरह से यहाँ से अगर हम इसको निकालते हैं एक इंच को तो ये टोटल यहाँ से होता है लगभग साढ़े ग्यारह। अब आपको साढ़े ग्यारह पे इस तरह से निशान लगा लेना है। बिल्कुल सिंपल सा फार्मूला दोस्तों, मैं दोबारा बता देता हूँ आपको। आपको हिप्स का एक चौथाई करने के बाद उसमें दो इंच ऐड कर लेना है। अब ये जो मैंने निशान लगाया है, अब इस निशान से दोस्तों क्रोच एरिया निकल चुका है। अब हम नाप लेंगे थाइस का। थाइस है ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर का ट्वेंटी फोर ही हमने यहाँ से रखना है। देखिए ट्वेंटी फोर का हाफ होता है बारह इंच, ये देखिए बारह इंच पे मैं निशान लगा दिया। बॉटम इसके ट्वेंटी फोर है तो ट्वेंटी फोर का हाफ कितना होता है बारह इंच, तो बारह इंच पे यहाँ पे निशान लगाना है। बिल्कुल सिंपल तरीका है दोस्तों, इन दोनों निशानों को आपस में आपको मिलाना है इस तरीके से। अब बात करते हैं दोस्तों इसमें जो हमने क्रोच एरिया के जो ये निशान लगाना है वो कैसे लगाना है। सिंपल वे में एक आपको ऐसे बस दो इंच कम कर लेना है और ये जो ऊपर निशान है इस निशान से आपको उसको मिलाना है। किसी भी साइज़ का plazo हो, आपका जो कटिंग का जो फार्मूला यही होगा। तो दोस्तों इस तरह से ये देखिए मैंने इसकी जो मार्किंग कर ली है और यहाँ पे मैं निशान लगा देता हूँ बिल्कुल बीच में सेंटर में। ये देखिए जैसे कि यहाँ से टोटल ये आ रहा है कितना ग्यारह इंच है, तो ग्यारह का आधा होता है साढ़े पाँच, साढ़े पाँच पे मैंने निशान लगाया है। बाकी प्लेट्स आप अपनी सुविधा के अनुसार चार इंच पाँच इंच तक रख सकते हो। ये देखिए, और ये जो प्लेट्स है आपको इस तरह से लगानी है। अब फ्रेंड्स मार्किंग मैंने कर ली है, लेकिन जब कटिंग करूँगा तो एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपको जो चारों पार्ट हैं ये एक साथ नहीं काटने, पहले सिर्फ आपको दो पार्ट ही ऊपर से कटिंग करनी है। तो कटिंग कैसे होगी ये देखिए, सिर्फ ऊपर के दो पार्ट उठाने, ये देखिए एक। और तो फ्रेंड्स इस तरह से देखिए मैंने सिर्फ दो ही पार्ट काटे हैं। अब ये जो मैंने दोस्तों आगे दो पार्ट काटे हैं ये मैंने फिक्स मेजरमेंट से काटे हैं, लेकिन अब दोस्तों जब मैं इसके पीछे की कटिंग करूंगा तो आपको जिस चीज़ का ध्यान रखना है, आपको इस निशान को आगे बढ़ाना है, इधर से इस निशान को आगे बढ़ा लेना है। और ये देखिए आपको दो इंच इधर से बढ़ा बढ़ाना होगा और दो इंच इधर से बढ़ाना होगा और इन निशानों को आपस में मिलाना है। अब फ्रेंड्स जो मेन चीज़ होती है वो होती है ये देखिए, यहाँ से जो मैंने कम करा था एक इंच कम किया था, लेकिन जब हम बैक की कटिंग करेंगे तो यहाँ से हमें एक की जगह दो इंच ऊपर की तरफ लेना होगा। और ये एक्चुअली दोस्तों फार्मूला होता है, इस इस तरह से जब आप कटिंग करते हो तो स्पेशली जब आप बेल्ट वाला plazo बना रहे हो तो इसी फार्मूले को यूज़ करें। इससे क्या होता है कि आपकी फिटिंग बिल्कुल ज़बरदस्त आती है, परफेक्ट आती है। और इसमें जो मेन चीज़ होती है वो होती है साइड की जो सिलाई का जो होता है वो आगे की तरफ आपकी नहीं आती।
अब दोस्तों इसको जैसे मैंने यहाँ से एक इंच कम करा था, लेकिन जब बैक की कटिंग करनी है तो आपको इस जगह से दो इंच ऊपर बढ़ा लेना है। और अगर मान लीजिए किसी का बहुत ज़्यादा हैवी साइज़ है, मान लीजिए हिप साइज़ किसी का बयालीस है, छियालीस है या फिर इससे भी ज़्यादा है, तो आपको इसको जब डाउन करना है तो डाउन करते समय जैसे आगे से मैंने एक इंच डाउन किया था तो आपको कम से कम डेढ़ इंच डाउन करना है और पीछे से आपको उसी तरह से तीन इंच बढ़ा लेना है। तो दोस्तों यहाँ से मैंने एक इंच डाउन किया था और पीछे से मैंने इसको दो इंच बढ़ा लिया है। लेकिन जो मेन चीज़ होती है वो ये होती है कि यहाँ से आपको बिल्कुल बराबर रखना है, यहाँ से कुछ भी इसमें फेरबदल नहीं करना। अब दोस्तों दो इंच जब मैंने यहाँ से बढ़ा लिया है, दो इंच इधर से बढ़ाया, दो इंच इधर से बढ़ाया, और इसी प्रकार से पीछे वाले पार्ट में भी आपको दो इंच एक्स्ट्रा लेना होगा, क्योंकि दोस्तों पीछे वाला जो पार्ट है उसमें लगेगी इसमें लास्टिक, तो लास्टिक के लिए जो मार्जिन चाहिए कम से कम दो इंच का मार्जिन चाहिए। देखिए दो इंच मैंने यहाँ से इसको बढ़ा दिया है। अब इस निशान को आपको मिलाना है इस वाले निशान से, ये देखिए, और यहाँ पर इस तरह से एरो का निशान लगाते हुए आपको करनी है गोलाई। और दोस्तों बस अब आपको करनी है कटिंग, और इस तरह से बहुत सिंपल वे में आपका जो है plazo कट जाता है। तो फ्रेंड्स plazo की कटिंग हो चुकी है, अब हम करेंगे इसकी स्टिचिंग। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं कमर का साइज़, कमर इसकी थर्टी फोर। अब दोस्तों कैसे इसकी स्टिचिंग हुई होगी आइए मैं आपको सिखाता हूँ मशीन पर। तो सबसे पहले दोस्तों आपको स्टिचिंग करते समय जो काम करना है, ये देखिए मैं आपको बताता हूँ। इसके जो दो आगे वाले दो पार्ट्स हैं, आपको करना कुछ नहीं है, बिल्कुल सिंपल तरीका है। यहाँ से आपको स्टिचिंग स्टार्ट करनी है और इस क्रोच एरिया को यहाँ से लेकर, ये देखिए मैं निशान लगा के दिखाता हूँ आपको, इस तरह से सीधी सिलाई लगा लेनी है। और इसी तरह से जो उसका बैक वाला पार्ट है, ये वाला, इसका जो क्रोच एरिया है इसको भी आपने सीधी सीधी एक सिलाई लगा लेनी है। सबसे पहले क्रोच एरिया की सिलाई लगाएंगे और उसके बाद हम इसमें जो ये देखिए मैंने निशान लगा देता हूँ यहाँ पर, ये जो प्लेट के मैंने निशान लगाए, इसी अकॉर्डिंग फ्रेंड्स हमने यहाँ पर जो है प्लेट्स लगा लेनी है। तो दोस्तों इतना काम करने के बाद फिर मैं आपको बताता हूँ उसका अगला प्रोसीजर क्या है। फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये जो बैक पोर्शन है इसमें मैंने इस तरह से सिलाई लगा ली है और ये इसका जो है बैक, इसमें क्रोच एरिया सिलाई लगाने के बाद इसको रखूँगा मैं साइड में। और ये देखिए ये इसका फ्रंट वाला है पार्ट, इसमें भी क्रोच एरिया सिलाई लगा ली मैंने और इसमें प्लेट्स भी मैंने लगा ली है। ये देखिए दोस्तों प्लेट्स बिल्कुल ब्लाउज की तरह लगाई जाती हैं, यहाँ से मार्जिन लेते हुए आपको इस तरह से निकालना होता है। अब दोस्तों हम इसमें लगाएंगे बेल्ट। तो बेल्ट लगाने के लिए आपको करना क्या है, ये देखिए पेस्टिंग बेल्ट आराम से आपको मार्केट में मिल जाएगी। अगर आपके पास पेस्टिंग नहीं हो तो आप बुकरम से भी इसकी बेल्ट है कटिंग कर सकते हो, बिल्कुल इसके बराबर आपको ये जो है लेनी है। अब फ्रेंड्स आपको लेना होगा एक कपड़ा, ये देखिए अब इस कपड़े के ऊपर बेल्ट को कैसे एडजस्ट करना है। सबसे पहले आपको इस तरह से इस बेल्ट को रखना है, ये देखिए, और इसको रखने के बाद आपको इस कपड़े को इस तरह से फोल्ड करते हुए यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगानी है। और सीधी सिलाई लगाने के बाद दोस्तों इसमें फिर अगला प्रोसीजर है वो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों ये देखिए सीधी सिलाई मैंने लगा दी है। अब ये सिलाई लगाने के बाद अब इस बेल्ट को आपको इस तरह से एक बार दोबारा फोल्ड करना है। ये देखिए फोल्ड करने के बाद अब आपको इस पर एक सिलाई और लगानी होगी। सिलाई लगाने के बाद दोस्तों फिर अगला प्रोसीजर आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स ये सिलाई भी लगा ली है मैंने। अब आप देख सकते हो इस जो बेल्ट है, बेल्ट के अंदर इतना सारा कपड़ा है, हमें सिर्फ इसमें जो कपड़ा लेना है वो लेना है सिर्फ आधा इंच के करीब। ये देखिए।
और दोस्तों बेल्ट हमारी तैयार है। बेल्ट को बस इसके साथ अटैच करना है। अटैच करना बिल्कुल आसान है। आपको करना क्या है, ये देखिए इस तरह से बेल्ट को उठाना है और आपको सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद ये जो मार्जिन होगा सारा अंदर चला जाएगा। तो दोस्तों सिलाई कैसे लगेगी आइए दिखाता हूँ मशीन पर। तो दोस्तों आप देख सकते हो बेल्ट की जो सिलाई है मैंने लगा ली है। अब इसके ऊपर सिर्फ एक सिलाई लगानी है और बेल्ट हमारी कंप्लीट है। ये देखिए फ्रेंड्स आप देख सकते हो बेल्ट बिल्कुल अच्छी तरीके से मैंने इसकी जो लगा ली है। ये इसका आगे का हिस्सा है और ये इसका पीछे का हिस्सा है। आप चाहें तो दोस्तों इसमें पॉकेट भी साइड में लगा सकते हो, जैसे पैंट में पॉकेट लगाई जाती है। अगर आपको पॉकेट लगाना नहीं आता तो आप हमारे चैनल पर सर्च कर सकते हो कि पैंट में पॉकेट कैसे लगाई जाती है, आपको वीडियो मिल जाएगी। तो दोस्तों इसमें फ़िलहाल हम पॉकेट नहीं लगाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से बेल्ट लगाने के बाद अब ये देखिए इसका ये बैक वाला पोर्शन है, इसकी जो मैंने क्रोच एरिया की सिलाई लगाई थी। अब आपको करना क्या है, ये जो इसको रखना है सीधा, ये देखिए ये आपको सिलाई दिख रही है, और इसको रखना है इस तरह से उल्टा। अब हम इसमें लगाएंगे साइड की सिलाई। साइड की सिलाई कैसे लगानी है दोस्तों, आपको नीचे से सिलाई शुरू करनी होगी। यहाँ से देखिए ये जो फ्रंट वाला पार्ट है इसको मैंने रखा है इसके ऊपर, और यहाँ से आपको सिलाई शुरुआत करनी है यहाँ से, और आपको लगभग आधा इंच का मार्जिन देते हुए इस सिलाई को लगाना है। और दोस्तों इस सिलाई को सीधा लेकर आते हुए आपको यहाँ से जो बेल्ट है, बेल्ट से लगभग आपको कम से कम छः इंच तक यहाँ पर सिलाई छोड़ देनी है। यहाँ कुल मिला के सिलाई आपको यहाँ तक ही लगानी है। और सेम इसी तरीके से दोस्तों ये आपको दूसरी तरफ सिलाई लगानी है। यहाँ से शुरुआत करनी है नीचे से, ये देखिए नीचे से इसको मिलाना है आपको, और यहाँ से सिलाई की स्टार्टिंग करनी है, और ऊपर से आपको लगभग छः इंच तक इसको छोड़ देना है। इसको दोस्तों छोड़ने का कारण ये होता है क्योंकि इसमें जब हम पीछे की तरफ लास्टिक लगाते हैं तो हमें लास्टिक लगाने में प्रॉब्लम नहीं हो, तो केवल आपको सिलाई यहीं तक ही लगानी है। सीधी सीधी सिलाई दोस्तों आसानी से लग जाएगी। ये सिलाई लगाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ से सिलाई स्टार्ट की थी मैंने और यहाँ पर ला के सिलाई को मैंने ख़त्म कर दिया। और सेम इसी तरीके से ये देखिए उस पर इसको मैंने छः इंच के करीब छोड़ दिया, नीचे से सिलाई मैंने लगा ली है। अब दोस्तों हम इसमें चाहें तो पहले नीचे भी सिलाई लगा सकते हैं। ये देखिए ये जो नीचे वाला पार्ट है, ये दो इंच वाला जो कट है, इसको बस आपने सीधा ही पकड़ना है और इस तरह से पकड़ते हुए आप चाहो तो नीचे तुरपाई कर सकते हो या फिर चाहो तो सिलाई भी लगा सकते हो। लेकिन दोस्तों मैं इसमें सिलाई ही लगाऊंगा। तो सिलाई लगाने के बाद फिर मैं आपको बताऊँगा अगला प्रोसीजर क्या है। तो फ्रेंड्स ये देखिए नीचे से इसको मैंने फोल्ड कर लिया है और इसी प्रकार से दूसरा वाला जो उसका बॉटम है उसको भी फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद दोस्तों ये क्रोच एरिया से आपको इस दोनों सिलाइयों को आपस में मिलाना है और यहाँ से आपको सिलाई स्टार्ट करनी है। ये देखिए यहाँ से आपको आधा इंच का मार्जिन देते हुए यहाँ से सिलाई स्टार्ट करनी है और यहाँ से लाते हुए दूसरे वाले पार्ट में से आपको इस तरह से सिलाई निकाल देनी है। और दोस्तों इस तरह से जो नीचे वाला काम है हमारा कंप्लीट हो जाएगा। और ये सिलाई लगाने के बाद दोस्तों फिर हम आएंगे ऊपर इसकी लास्टिक पे, फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे इसमें लास्टिक लगाई जानी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए क्रोच एरिया की जो सिलाई है वो मैंने लगा ली है और बहुत आसानी से ये नीचे से इसका कंप्लीट हो चुका है। अब इसमें रह गई है सिर्फ उसमें बैक में लास्टिक। तो दोस्तों लास्टिक लगाने के लिए क्या करना होगा, ये जो बैक पोर्शन है आपको दिख रहा है, जितना भी ये टोटल है उतनी ही लंबाई में आपको इस तरह से एक स्टेप ये पट्टी लेनी है दोस्तों, और इसकी जो चौड़ाई है कम से कम आपके पास चार इंच होनी चाहिए। अब दोस्तों इसको रखा है मैंने सीधा, और इसको रखना कैसे है ये देखिए, इस तरह से आपको सिलाई लगानी है ताकि सिलाई लगाने के बाद ये बाहर की तरफ इस तरह से फोल्ड होकर आ जाए। तो दोस्तों बिल्कुल आसानी से सीधी सिलाई लग जाएगी। सिलाई लगाने के बाद फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे इसमें इलास्टिक लगेगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो पीछे वाला जो पोर्शन था उसमें मैंने इस तरह से इस पट्टी को अटैच कर लिया है। अब इस पट्टी को दोस्तों हमने इस तरह से फोल्ड करना है, लेकिन फोल्ड कितना करना है उसके लिए आपको इधर आना पड़ेगा। ये देखिए आपको ये जो मैंने छः इंच तक जो सिलाई छोड़ी थी, यहाँ से देखिए ये जो आपकी जो बेल्ट है कहाँ तक आ रही है, ये बेल्ट आ रही है दोस्तों यहाँ तक, और यहाँ पर इस तरह से सीधा एक निशान लगा लें, और चाहें तो आप यहाँ पर कट भी लगा सकते हो हल्का सा, ताकि आपको अंदाज़ा रहे। ये देखिए, और सेम इसी तरीके से इधर देखें, ये आपको बेल्ट देखनी कहाँ तक आ रही है, बेल्ट हमारी आ रही है यहाँ तक, और यहाँ पर भी आप हल्का सा कट लगा लें। आप दोस्तों इस कट के अकॉर्डिंग हमें जो है इस बेल्ट को फोल्ड करना है। ये देखिए इस कट को यूँ पकड़ा और इधर से इस कट को पकड़ा। आप चाहें तो पहले इस पर एक सिलाई लगा सकते हैं किनारे की, ताकि कोई भी प्रॉब्लम ना हो फोल्ड करने में। तो इस तरह से थोड़ा सा नाखून मार लें और आपको इससे अंदाज़ा भी हो जाएगा कि हमें इतना ही फोल्ड करना है। तो चाहें तो आप इस तरह सीधा इस पर ये देखिए चौक से भी निशान लगा सकते हो, ताकि आपको बिल्कुल एग्जैक्ट पता लग जाए कि हमें इससे ज़्यादा इसको फोल्ड नहीं करना। अब दोस्तों इस तरह से मैंने इसको निशान लगा लिया है। अब निशान लगाने के बाद अब ये जो कपड़ा एक्स्ट्रा है इसको मैं इस तरह से फोल्ड करूँगा और बहुत आसानी से आपका ये फोल्ड हो जाएगा। और फोल्ड करने के बाद दोस्तों इसके अंदर हम पिरोएंगे लास्टिक। तो पहले ये सिलाई लगाता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ सिलाई कैसे लगेगी। तो दोस्तों ये जो मैंने कट लगाया था, सबसे पहले इस कट पे ही मैं सिलाई लगा करता हूँ, ये देख किनारे किनारे पर। अब फ्रेंड्स इसको हमने करना है फोल्ड अंदर की तरफ, ये देखिए, और बहुत आसानी से ये हमारा फोल्ड हो जाएगा। इसमें कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगी, बस किनारे पे सिलाई लगानी है। फोल्ड उतना ही करें जितनी आप इसके अंदर लास्टिक डालना चाहते हो, एक इंच, सवा इंच, डेढ़ इंच। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये देखिए एक नेफे वाली जगह बन चुकी है। अब इसके अंदर आराम से लास्टिक हम डालेंगे, और लास्टिक कैसे डालनी है, कितनी लेनी है, वो मैं आपको बताता हूँ काउंटर पर। तो दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा इसके अंदर लास्टिक को कैसे डालना है। तो दोस्तों सबसे पहले ज़रूरत पड़ती है कमर की। तो कमर आपको पता है इसकी है थर्टी फोर यानी चौंतीस। तो उसके लिए क्या करना होगा आपको, आप पहले आगे से नापना होगा। ये देखिए आगे से जो हमारा तैयार ये आएगा, ये आएगा सत्रह इंच, क्योंकि दोस्तों सत्रह इंच आगे से ये ऑलरेडी तैयार है। तो अब जब आपने लास्टिक लेनी है तो लास्टिक को किस तरह से लेना है, आपको आगे से सत्रह इंच निकाल लेना है। ये देखिए सत्रह इंच निकाल दिया, कमर है चौंतीस।
तो हमें फ्रेंड्स करना क्या होता है, जब भी जो भी कमर होती है उससे तीन इंच हमें लास्टिक कम लेनी होती है। तो ये देखिए इकतीस इंच है, बाकी जो मैंने लास्टिक ली है सिर्फ इतनी ही ली है, यानी कि आगे से तो ऑलरेडी सत्रह इंच हमारा तैयार है ही। हमें जो लास्टिक लगानी थी चौंतीस कमर के हिसाब से लगानी, सत्रह इंच आगे से मैंने निकाल दिया है। उसके अलावा इस तरह से लास्टिक को पकड़ते हुए आप सिर्फ इकतीस इंच यानी ये चौंतीस आ रहा है इस जगह पर, मैंने तीन इंच कम ली है, तो इतनी ही आपको लास्टिक लेनी होती है। अब इस लास्टिक को पिरोना कैसे, तो फ्रेंड्स ये देखिए ये लास्टिक है, लास्टिक के अंदर आपको लेनी है किस तरह से सेफ्टी पिन, इसको इसके अंदर डालना है और आगे से सेफ्टी पिन बंद कर दें। और अब इसको दोस्तों इसके अंदर ये देखिए आपने इस तरह से पिरोना है। अब एक छोर से आपकी जो सेफ्टी पिन की मदद से लास्टिक को आपने अंदर पिरो, इसके पिरो देना है और दूसरे छोर से इसको आपने निकाल लेना है। और बहुत आसानी से जिस तरह से नाड़े को पिरोया जाता है उसी तरीके से इस लास्टिक को हम पिरो लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए लास्टिक को मैंने इस तरह से पिरो लिया, ये सेफ्टी पिन है और बहुत आसानी से आप इसको आर पार कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अब इस सेफ्टी पिन की ज़रूरत नहीं है, इसको रखें साइड में। अब फ्रेंड्स करना क्या है आपको कि ये जो चीज़ है जो लास्टिक आपको दिख रही है, अब इस लास्टिक को ये अंदर की तरफ ना चली जाए, यहाँ से पकड़ते आपको एक सिलाई लगानी है और इसी प्रकार से इधर भी आप सिलाई लगा लें। सिलाई लगाने के बाद ये फिक्स हो जाएगा और बहुत आसानी से आपका ये जो है लास्टिक इसमें डल जाएगी। तो दोस्तों पहले आपको साइड में इसको सिलाई को इसके साथ लगा के अटैच कर लेना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बहुत आसानी से लास्टिक जो है इसके अंदर लग चुकी है। आप चाहो तो इसके बीच में भी सिलाई लगा सकते हो खींच के, लेकिन दोस्तों ज़रूरत नहीं है सिलाई लगाने की, क्योंकि ऊपर भी मैंने ऑलरेडी सिलाई लगा रखी है और यहाँ पर भी लगा रखी है। अब आपको सिर्फ इसके अंदर एक ही काम करना है, ये जो साइड की जो सिलाई हमने छोड़ी थी इस सिलाई को आपने कंप्लीट करना है। यहाँ से पकड़ के इसको सिलाई को पूरा इधर से करें और इसको यहाँ से पकड़ते हुए इस सिलाई को इधर से पूरा कर लें। और दोस्तों सिलाई लगाने के बाद ये जो plazo है आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों पहले ही सिलाई लगा लेता हूँ मैं, उसके बाद फिर आपको उसका फाइनल लुक दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स ये है इसका फाइनल लुक। साइड की जो सिलाई थी वो मैंने लगा ली है दोनों तरफ से, और ये देखिए पीछे इसमें लास्टिक लग चुकी है और आगे बेल्ट लगा ली है। दोस्तों वैसे तो बिल्कुल पैंट की तरह ही बनता है, लेकिन दो तीन चीज़ इसके अंदर हमने नहीं लगाई, जैसे कि चैन नहीं लगाई। आप चाहो तो चैन भी लगा सकते हो, पॉकेट भी लगा सकते हो, लेकिन दोस्तों अक्सर plazo में इस तरह से नहीं होता, बहुत कम आपको ऐसा मिलेगा कि पैंट plazo के अंदर चैन लगी हो। बिल्कुल सिंपल तरीके से दोस्तों ये जो plazo मैंने आपको आज की वीडियो में सिखा दिया है कि आगे बेल्ट और पीछे इलास्टिक कैसे लगाई जाती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.